दोस्तों, अगर आप खांसी से परेशान हैं, रात भर आप सो नहीं पाते हैं, सूखी खांसी से परेशान हैं, तो आज मैं आपको एक बेहतर Cough syrup के बारे में बताने वाला हूं। इस Cough syrup को एक दो बार पीने से ही आपकी खांसी कम हो जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन यानी कि घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो दोस्तों, Cough syrup का नाम है मैकबेरी डीसी। यह सिरप सूखी खांसी के लिए काफ़ी बेहतर है। जिनको Allergic cough है, बार बार सूखी खांसी होती है, उन लोगों के लिए यह Cough syrup काफ़ी अच्छा है। इस Cough syrup में मौजूद है dextromethorphan hydrochloride, chlorpheniramine maleate and phenylephrine hydrochloride. तो इसमें आप देख पा रहे होंगे जैसे कि ईच फाइव एम एल में यानी कि पाँच एम एल में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है टेन एम जी, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट है टू एम जी और फिनाइल एपिनेफ्रिन है फाइव एम जी। तो जैसे ही आप इसमें देख पा रहे होंगे लिखा है cough and cold formula, cough relief, nasal decongestant, anti allergic. तो आइए दोस्तों, आप जानते हैं इसकी डोसेज के बारे में। तो एडल्ट्स यानी कि बड़े लोगों के लिए टू टीस्पून यानी कि दस एम एल दिन में दो से तीन बार लेना होता है। सात साल से बारह साल के बच्चों के लिए एक चम्मच यानी पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार दे सकते हैं। और चार से छः साल के बच्चों को इस सिरप को देने से पहले हमेशा एक बार आप अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर लें। ये सिरप शुगर फ्री है, इसको डायबिटिक पेशेंट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं, Allergic cough से परेशान हैं, आप इस Cough syrup का जरूर सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, ये कोई प्रोडक्ट की प्रमोशन की वीडियो नहीं है, यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाई गई है। इस Cough syrup का सेवन करके आप कमेंट जरूर करना कि आपको आराम मिला या नहीं मिला। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।